आप सभी साथियों का mnt news network में स्वागत है। साथियों, इस वक्त अभी हम UttarPradesh के लखनऊ में, लखनऊ शहर में है। मोहनलालगंज से पीपल्स पार्टी ऑफ इंडिया के प्रत्याशी आज हमारे साथ मौजूद है। आइए हम आपको उनके साथ आपका परिचय करा देते हैं। सर, आपका पूरा नाम?
मेरा पूरा नाम ShyamLalSingh है। बैलेट पेपर में मेरा एस एल सिंह नाम रखा गया है और ये इसी नाम से मैं जाना भी जाता हूँ समाज में। मैं 34 मोहनलालगंज लोकसभा सुरक्षित सीट से PPID party, people's party of India democratic के द्वारा उम्मीदवार बनाया गया हूँ।
आप किन मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ रहे हैं? आपके क्या मुद्दे हैं आपके और आपकी पार्टी के?
मेरी पार्टी के मुद्दे स्वास्थ्य, रोजगार, सुरक्षा, ये मुद्दे मुख्य हैं।
तमाम पार्टियां चुनावी मैदान में है, बहुत सारी पार्टियां हैं, तो आपने इसी पार्टी को क्यों चुना? आपकी इस पार्टी में क्या खास बात है?
इस पार्टी के बारे में हमारे मित्र बी आर ambedkar जी की पत्नी दो, <clears throat> 2019 में 34 मोहनलालगंज लोकसभा क्षेत्र से खड़ी हुई थी, लेकिन उस समय मुझे ज़्यादा इस चीज़ का आइडिया नहीं था। अभी जल्दी में ही हमारे दूसरे मित्र श्री <clears throat> इंजीनियर एम एल गौतम जी के द्वारा मालूम हुआ और जब इसमें मैं जुड़ा तो इसमें जानकारी ये हुई कि PPID पार्टी में कोई अपना एकदम वर्चस्व उस तरह का नहीं है कि मतलब ए, हमेशा वो अध्यक्ष बना रहे। इसमें यह है कि समय समय पर मोस्टली 2 साल में राष्ट्रीय स्तर का अध्यक्ष बदल जाता है, प्रदेश और जिला स्तर की कमेटियां बदलती रहती हैं। ये नहीं कि मान लीजिए एक बार हो गया तो मतलब इसमें भाई भतीजावाद ये नहीं कि एक बार कोई अध्यक्ष बन गया तो हमेशा का ही बना रहेगा। तो इसलिए ये पार्टी मुझे थोड़ा अच्छी लगी कि इसमें लोकतांत्रिक ढंग से मतलब काम हो रहा है, तो इस पार्टी को मैंने पसंद किया और इस पार्टी से मतलब टिकट लेने के लिए प्रयास किया और PPID के पार्टी के द्वारा मुझे टिकट उपलब्ध कराया गया और इसका मैंने सफलतापूर्वक नामांकन 29 अप्रैल 2024 को किया। 34 मोहनलालगंज से पर्चा दाखिल करने वालों में सेकंड नंबर में था।
तो आपको कैसा लग रहा है, आप लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं, पहली बार आप चुनाव लड़ रहे हैं और फील्ड में जा रहे हैं, तो आपको कैसा महसूस हो रहा है?
पहली बार मैं ए, लोकसभा का चुनाव लड़ रहा हूं और इसके पहले छोटा मोटा भी कोई मैंने चुनाव नहीं लड़ा है। फिर भी मान लीजिए मैं मोहनलालगंज क्षेत्र में इसके पहले मैं ब्रांच मैनेजर रह चुका हूं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में, और वहाँ की जनता के द्वारा भी मतलब मेरा लगाव है। साथ में सरोजनी नगर, मलिहाबाद, बख्शी तालाब और सिधौली विधानसभा इस लोकसभा मोहनलालगंज के अंतर्गत आती है। लगभग पांचों विधानसभाओं में अपना संपर्क लोगों से है। और ये मतलब अभी मैं PPID जल्दी में ही ज्वाइन किया हूँ, लेकिन मतलब सोशल एक्टिविटीज़ मेरी लंबे समय से चली आ रही, लगभग हम पैंतीस से चालीस साल कहेंगे तो अतिशयोक्त नहीं होगा।
सर आप ये बताइए, आप अभी फील्ड में जा रहे हैं तो लोगों को क्या बातें आप बता रहे हैं कि लोग आपके साथ जुड़ रहे हैं, आपको वोट करेंगे, आप लोगों को क्या समझा रहे हैं?
अपनी पार्टी की नीतियों के बारे में बता रहे हैं कि हमारी पार्टी आएगी तो हमारा मतलब ये जो संविधान खतरे में मतलब बताया जा रहा है, तो इस संविधान अगर पार्टी हमारी जीतती है तो संविधान मतलब हमारा बचेगा अवश्य।
तो फिर लोगों के क्या सवाल आ रहे हैं आपको देखकर, लोग क्या सवाल करते हैं आप?
जब मैं इस बात का PPID के माध्यम से सारी चीज़ें उसकी मतलब अच्छाइयाँ बताता हूँ तो लोगों का रुझान हमारी पार्टी के प्रति और मेरे प्रति मतलब सकारात्मक उत्तर आता है।
अच्छा, कांग्रेस, बीजेपी, कई बड़ी पार्टी आपके सामने चुनाव लड़ रही है, तो आप उनको किस तरीके से टक्कर दे पाएंगे अपनी पार्टी की तरफ से?
उनको हमारी पार्टी के माध्यम से, अभी मैं शीघ्र ही जुड़ा हूँ, फिर भी हमारी पार्टी लंबे समय से मतलब काम कर रही, लगभग पाँच साल हो चुके हैं, और उसको टक्कर देने के लिए संविधान संबंधी चीज़ें बताई जाएंगी कि हमारे पार्टी के अगर एमपी जीत करके और अपनी सरकार बनती है तो हमारा संविधान बचेगा और उनको टक्कर ये मात ऐसे ही खानी पड़ेगी। अगर हमारी पार्टी की नीतियाँ अच्छी हैं तो लोग उसको समझेंगे और मतलब हमें सपोर्ट करेंगे और हम भारी बहुमत से विजयी होकर के संसद में पहुंचेंगे। और हमारी ये PPID पार्टी अपनी जानकारी के अनुसार 2024 में तीसरे नंबर की पार्टी है जो सबसे ज़्यादा कैंडिडेट उतारे हैं और मतलब लगता है कि मतलब PPID के <coughs> सदस्य एमपी इस बार संसद में ज़्यादा से ज़्यादा जाएंगे।
तो क्या अपील करना चाहेंगे अपने लोकसभा क्षेत्र की जनता से हमारे चैनल के माध्यम से आप?
चौंतीस मोहनलालगंज लोकसभा क्षेत्र की जनता से अपील करता हूं कि मुझे अपना बहुमूल्य वोट दे करके लोकतंत्र की रक्षा, लोकतंत्र के संविधान को बचाने के लिए वोट मुझे करें और मैं अगर उनके द्वारा मैं जीत करके जाता हूं तो मैं हर हालत में सरकार से अपना पक्ष रखूंगा। अगर मेरी सरकार फुल फ्लेज बनती है तो फिर उसमें संविधान अपने आप मतलब सकारात्मक मतलब बचा रहेगा।
MNT News Network को सब्सक्राइब करें, लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकॉन दबाकर जनजागृति की मुहिम में जुड़े रहें।